दोस्तों आज की इस वीडियो में हम चेसर लाइट बनाना सिखाने वाले हैं। वो भी दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बहुत ही कम पार्ट की मदद से चेसर लाइट बनाने वाले हैं। सो दोस्तों इस चेसर लाइट को बनाने के लिए देखिए सबसे पहले आपके पास किसी भी दो तरह का, मतलब आपको दो किसी भी कलर का आप ले सकते हैं, किसी भी टाइप का ले सकते हैं। दो एलईडी आपके पास 12 वोल्ट की होनी चाहिए, या आप इस तरह का लेते हैं या इस तरह का कोई लाइट है तो भी आप इसे लगा सकते हैं। सो दोस्तों बनाने के लिए देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ले लेना है एक 12 वोल्ट का रिले। यहाँ 12 वोल्ट का रिले जो होता है इसमें देखिए 5 पॉइंट होते हैं। 5 पॉइंट में क्या है, आप जब अपने साइड देखिए एक साइड में आपका 3 पॉइंट होता है और एक साइड में 2 पॉइंट होता है। यहाँ आप देख सकते हैं इधर साइड में 3 पॉइंट है, इस साइड में 2 पॉइंट है। तो यहाँ पे जिधर 3 पॉइंट है, यहाँ जिधर 3 पॉइंट है ये हो जाता है माइनस का पॉइंट और ये प्लस का, यानी ये दोनों जो पिने हैं ये हमारी कॉयल की पिने हैं। ठीक है, ये हमारी दोनों कॉयल की पिने हैं। इसके बाद यहाँ जो हमारा ये कॉमन पिन है और ये दोनों जो रिले का ऑन ऑफ जैसे आपका स्विचिंग करता है, दोनों पॉइंट ये ऑन ऑफ के लिए है और ये कॉमन हो गया। इस तरह से हमारे रिले के पांचों पिन होते हैं। अभी आपको बनाने के लिए देखिए सबसे पहले रिले हमने ले लिया। उसके बाद आपको ले लेना है एक रेजिस्टेंस जिसका वैल्यू है 100 ओम। ये आप हाफ वाट में ले सकते हैं। तो 100 ओम आप इसे 82 ओम, 80 ओम, मतलब आपका 70 ओम से प्लस ही होना चाहिए। ये आपको एक रेजिस्टेंस ले लेना है। अब इस रेजिस्टेंस को आपको कहाँ लगाना है, देखिए रिले का हमारा जिधर एक साइड में 3 पिन है तो इसमें नहीं, देखिए दाहिने साइड में ये वाला पिन जो प्लस वाला इस कॉइल का प्लस वाला पॉइंट है, प्लस वाले से और ठीक इसके सामने रिले का जो ये पॉइंट है जहाँ से हमारा ऑन ऑफ होता है, ये इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में आपको रेजिस्टेंस को यहाँ पे इस तरह से देखिए यहाँ पे जोड़ देना होगा। तो रेजिस्टेंस को कुछ इस तरह से हमने यहाँ जोड़ दिया। आपको भी कुछ रेजिस्टेंस इसी तरह से आपको जोड़ लेना है। और दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसके बाद यहाँ लेना है एक कैपेसिटर, जो कि यहाँ आप एक हज़ार एम एफ डी और 25 वोल्ट, 35 वोल्ट, 50 वोल्ट कुछ भी ले सकते हैं। बस आपका एम एफ डी जो है वो हज़ार एम एफ डी होना चाहिए। वोल्ट आप 25 के जगह 35, 50 कुछ भी ले सकते हैं। अब देखिए इसमें दो पॉइंट होते हैं, दो टर्मिनल, एक प्लस और एक माइनस। जिधर आपका सफ़ेद पट्टी देखिए लगा, उस माइनस का सिंबल लगा हुआ है, ये हो जाता है माइनस और दूसरे साइड वाला प्लस। तो यहाँ आपको कैपेसिटर को कुछ इस तरह से यहाँ लगाना है, जैसे कि कैपेसिटर का प्लस जो है जहाँ हमने रेजिस्टेंस को जोड़ा है वहाँ प्लस रहेगा और दूसरे साइड में यहाँ देखिए जो कॉयल वाला माइनस वाला पॉइंट है वहाँ पे हमें माइनस जोड़ देना है। अभी दोस्तों हमने कैपेसिटर को कुछ इस तरह से लगा दिया है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा जिससे आप बनाए तो आपको आसानी हो, क्योंकि बाद में लोग कमेंट करते हैं कि हमारा नहीं बना। तो देखिए यहाँ कैपेसिटर को लगा लेने के बाद अभी आपके पास जिस भी कलर का एलईडी हो, दो एलईडी आपको लेना ही है। तो मेरे पास यहाँ दो कलर का एलईडी है, तो दोनों कलर के एलईडी में देखिए यहाँ आपको प्लस माइनस देखने को मिलेगा। यहाँ जो रेड इस पर लगा हुआ है, रेड वाला वायर, ये प्लस है और ये दूसरा वाला माइनस है। तो क्या करना है, दोनों एलईडी के माइनस वाले वायर को आपको दोनों को एक में यहाँ देखिए सोल्ड कर लेना है। एक में यानी आप लपेट लीजिए या सोल्ड कर लीजिए, आपको जो सुविधा लगे। तो मैं दोनों को यहाँ सोल्ड कर लेता हूँ। दोनों माइनस हमारा सोल्ड हो गया। अब इसमें कनेक्शन हमें करने हैं। तो यहाँ पे जो रिले का इधर जहाँ हम रेजिस्टेंस जोड़ा और यहाँ रिले चूँकि ये बीच वाला कॉमन हो गया और ये हमारा स्विचिंग का काम, जब हम इस पर सप्लाई देते हैं तो हमारा ये स्विच ऑन ऑफ होता है। तो यहाँ पे देखिए दोनों जो प्लस वाला वायर है, एलईडी का प्लस वाला, आप किसी पे इस पे एक जोड़ दीजिए और एक इस पे जोड़ दीजिए। तो मैं फटाफट यहाँ जोड़ देता हूँ। अभी दोस्तों हमने दोनों एलईडी के प्लस को देखिए यहाँ पे जोड़ दिया है। अब बचा माइनस वाला वायर। तो माइनस वाला वायर जहाँ कैपेसिटर का माइनस यानी कॉइल, इस रिले के कॉइल का जो माइनस पॉइंट है, उस माइनस वाले पॉइंट पे हमें इसे जोड़ देना है। तो अभी देखिए हमारा माइनस वाला वायर एलईडी का इसमें जुड़ चुका है, ठीक है। तो अभी पूरा इसका कनेक्शन हो चुका है, बस अब इस पे हमें सप्लाई देना है। तो सप्लाई देने के लिए दो वायर यहाँ हम रख लेते हैं, जैसे कि यहाँ एक रेड है प्लस और ये वाला हमारा ब्लैक हो जाए, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब इसका कनेक्शन आपको यहाँ करना है। देखिए जहाँ आपने एलईडी का माइनस जोड़ा है और कैपेसिटर का माइनस है, वहाँ पे इस वायर का माइनस हमें यहाँ जोड़ देना है। देखिए हमारा माइनस जुड़ गया। अब इसके बाद जो प्लस वाला वायर है, रिले का कॉमन वाला पिन यानी बीच वाला पिन यहाँ आप देख सकते हैं, इस कॉमन पिन पे हमें प्लस वाले वायर को जोड़ देना है। देखिए अभी हमारा टोटल कनेक्शन हो चुका है। अब इसे हम सप्लाई देंगे। तो दोस्तों मेरे पास 12 वोल्ट इन्वर्टर की बैटरी है, उसी से हम इसे सप्लाई देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये हमारा माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, और ये हमारा जो माइनस प्लस हमने जोड़ा है यहाँ पे हमारा देखिए माइनस को हम लगा रहे हैं और यहाँ पे हम ये प्लस को लगा रहे हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमने जैसे ही यहाँ कनेक्शन इसे दिया प्लस और माइनस का, तो हमारा जो एलईडी है वो मतलब ब्लिंकिंग करना शुरू हो गया। जैसे आपका इंडिकेटर कोई जलता है उस तरह से हमारा जो एलईडी है वो देखिए अच्छी तरह से यहाँ वर्क कर रहा है, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से, बहुत बढ़िया तरीके से ये काम कर रहा है।
तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो ये चेसर लाइट बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रहा है, यानी हमारा एक बार ये जल रहा है, एक बार ये जल रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।